दोस्तों, आज कमर दर्द के लिए exercise बताने जा रहा हूँ। कुछ आसन है कमर दर्द के लिए, वो आप ध्यान से देखें कि किस तरह से करना है। जिन लोगों के कमर में दर्द रहता है, शोल्डर में भी दर्द रहता है, तो इस तरह से उनको भुजंगासन करना है। पहले इस तरह से उठाएँगे और भुजंगासन सबसे पहले करेंगे। शोल्डर के नीचे हाथ रखेंगे अपने दोनों हथेलियों को और सीधा आराम से सांस भरते हुए ऊपर को उठाएँगे। थोड़ी देर रुकेंगे और ऊपर को जब उठाएँगे तो इनहेल करना है, डाउन लाएँगे तो एक्सहेल करना है। इस तरह से हाथ अगर उठा देंगे आप तो ये कमर पे ही प्रेशर आएगा पूरा। और आराम से करना है, झटका नहीं देना है, प्रेशर नहीं देना है। आराम आराम से स्लोली स्लोली आप करेंगे तो बहुत अच्छा फ़र्क आएगा। अब दूसरा आसन ये है कि आप थाइस के नीचे अपने दोनों हाथ रखिए और आगे से अपर साइड बॉडी को उठा दीजिए ऊपर। इस तरह से उठा के थोड़ी देर रुकना है, इनहेल करते हुए और एक्सहेल करते हुए डाउन आना है। इस तरह से डाउन करेंगे और इसके एक दो बार और उठाते हैं, सेकंड बार, और थोड़ी देर रुकिए और धीरे धीरे एक्सहेल करते हुए नीचे आइए। इस तरह से आप करेंगे तो आपके बैक पे फर्क आएगा और जो पेन हो रहा है उसमें आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अब दोबारा से क्या करना है, पैरों को भी उठाना है और आगे से अपर साइड उठाना है। बीच की बॉडी नीचे रहेगी, थाइस के नीचे हाथ रहेंगे। इस तरह से अब स्लोली डाउन नीचे आइए। जब बॉडी को उठाना है तो ऊपर सांस लेनी है और डाउन करना है तो नीचे। अब ये दूसरा आसन है, इसमें क्या है, लेफ्ट साइड का हैंड आगे रखेंगे, राइट साइड का पैर इस तरह से बिल्कुल कमर पे आएगा इस तरह से। और वही चीज़ रहेगी क्योंकि इनहेल करेंगे तो ऊपर, एक्सहेल करेंगे तो डाउन, चेंज करेंगे। अब राइट साइड ऊपर और लेफ्ट लेग ऊपर, इस तरह से करेंगे तो आपको काफ़ी आराम मिलेगा। ये सारी exercise जो है कमर की है और बड़े ध्यान से आराम से करनी है। जिनको कमर में पेन होता है तो कमर में पेन होगा नहीं, अगर है तो ठीक हो जाएगा। ये आसन है कुछ जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरह से आसन करने हैं। अब ये देखिए एक और आसन है, ये देखिए वही चीज़ है, वैसे ही करना है। राइट पैर और लेफ्ट हैंड बिल्कुल सीधा करना है और अब चेंज करना है। चेंज करते हुए इस तरह से अगर आप ये exercise, पाँच छः exercise हैं ये ये डेली करेंगे तो आपको कमर दर्द में बहुत आराम मिलेगा और कमर दर्द होगा ही नहीं। अगर आपके दर्द नहीं हो रहा है तो कमर दर्द कभी नहीं होगा। और ये आसन आप डेली करने चाहिए क्योंकि हमारे बैठने का तरीका गलत होता है, उठने बैठने का सही से नहीं बैठते तो ये कमर दर्द हो जाता है। एक और exercise है, इसमें सीधे लेट जाएँगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, पैरों को बिल्कुल बराबर मिला लेंगे, हथेलियाँ बिल्कुल सीधी सामने शोल्डर के साथ, और स्ट्रेचिंग करेंगे। इस तरह से स्ट्रेचिंग करेंगे। ये देखिए, जो पैर करेंगे तो गर्दन जो है दूसरी साइड करेंगे। इस तरह से आप खींचिए बॉडी को, फिर चेंज करेंगे दूसरी साइड।
अगर लेफ़्ट साइड करेंगे तो गर्दन राइट साइड होगी, राइट साइड करेंगे तो गर्दन लेफ़्ट साइड होगी। हथेलियाँ बिल्कुल सीधी ऊपर को इस तरह से रखनी है। और अब एक फीट का गैप करना है इन दोनों पैरों के बीच में। अब ये देखिए, हमारी नीज है तो दूसरे पैर पे आनी चाहिए इस तरह से। जो घुटना है तो हमारे उस पे आनी चाहिए, नीज पे। इस तरह से चेंज करेंगे तो ये देखिए उस पे आएगा। और स्ट्रेचिंग करनी है, गर्दन हमेशा अपोजिट साइड जाएगी। जब पैर को ऐसे करेंगे, स्ट्रेच करिए कमर को कमर को स्ट्रेचिंग देते रहेंगे तो इस तरह से आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। अब ये दूसरा है सेतु बंधासन इसको ऐसे करेंगे, अब नीज को पकड़िए और बीच से उठा देंगे ऊपर को और रोकना है थोड़ी देर। ये सारे आसन जो है कमर दर्द में बहुत आराम देते हैं और कमर दर्द के ही आसन है। थोड़ी देर रुक के डाउन करेंगे और फिर एक बार सांस भरेंगे, सांस भर के इसको फिर से ऊपर उठाएँगे और फिर धीरे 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 डाउन करेंगे, आराम से धीरे धीरे डाउन करेंगे। और इस तरह से ये सेतुबंधासन जो लोग इस तरह से कर सकते हैं, ये थोड़ा एडवांस है, ऐसे कर सकते हैं तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। लेकिन जिनको कमर में ज़्यादा दर्द है उनको ये नहीं करना है, उनको ये नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये कमर दर्द के लिए कुछ exercise थी, ये बहुत अच्छी exercise है। अगर आप डेली करते हैं आपको कभी भी कमर में दर्द नहीं होगा, बहुत फ़ायदे की चीज़।